जा रहा है और आप सब जानते हैं जैसे कि अभी तक प्रेस में चड़ा है कि पांश कोड़ शुक्रित हो चुकर यह सब बाते हैं अगर यह सब बाते तो नेता हैं अपने स्टेटमेंट दे अपने लिखीत में दे आज तक सिर्फ और सिर्फ धमतरी के नाम से यह लिखा जा रहे है कि सुत्र जार आज दस साल से अमारे साथ धमतरी के साथ सिर्फ और सिर्फ अत्याचार हो रहे है ना बाइपास हो रहे है सिर्फ नेता हो गई है कि फाइल आगे बढ़ रही है ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है धमतरी में और कितनी लासे चाहती है रमन सरकार या कोई भी सरकार हो इससे पहले जब दूसरी गोवर्मेंट थी तो इंजन प्रतिनी जोगा कहना था कि ऊपर से पैसा पास नहीं हो रहा है आज केबिनेट में मंतरी तुमारे धमतरी में मंतरी तुमारे राज्य में मंतरी तुमारे उसके बाद धमतरी में बाई पास नहीं हो रहा है तो इसका क्या रिजन है मेरा खुला चलेंज है मीडिया के रूप से नेता यहाँ पे आ के बताएं कि हम उनकी फाइल कहा तक पहुंची है अगर नई पहुंची है तो हम धमतुरीवाशिओं को बताएं हम धमतुरीवाशियों इतनी सक्षा मे यहां से अपना पैसा कलेक्ट करके वहां तक बेस सकते है और अपना बाइपास बनवा सकते है हम यहां पर सिर्फ हए शिर्फ मुवाते नहीं सहेंगे